लोहा पिगलता है तो लोहे का आखार बनता है और जब सूरिया चलता है तो रनों का अमबार बनता है बानखिडे स्टेडियम का ऐसा कोई किनारा नहीं जहां सूरिया ने सोट मारा नहीं ना तलबार की धार से ना गोलियों की बोचार से बाला डरता है तो सिर्फ सूर्य कुमार यादव की मार से नाम सूर्य कुमार यादव काम अकेले दम पर मुंबई इंडियांस को IPL 2023 के टॉप त्री में एंट्री दिलाना आलोचको को दिखाना कि आज भी सूर्य कुमार यादव दुनिया का नंबर पन T20 बल्लेवाज है जियां दोस्तों सूर्य कुमार ये क्रिकेट की दुनिया का ऐसा नाम है जो पिछले दो-तीन सालों से T20 क्रिकेट का बास्सा बना हुआ है और दोस्तों गुजराट टाइटन्स के खिलाब बीवो आईपेल के 12 मर्च को खेले गए एक महा मुकाबले में टीम इंडिया के सूर्य कुमार यादव ने तो मानो तहल का मचा दिया हूँ बानखेडे स्टेडियम में खेले गए बीवो आईपेल के शंताउन वे इस मैच में जब इसान के सन 31 और रोईश शर्मा 39 रन बना कर आउट हुए तो गुजराट को लगा कि मैच उनकी मुठ्री में है लेकिन दोस्तों सूर्य कुमार यादव ने मात्र 49 गेंदों पे 103 रनों की शत्किय पारी खेलते हुए गुजराट टाइटन्स के कप्तान हार्दिक पांड्या के चेहरे पर मायूसी की बोचा ला दी सूर्य कुमार यादव की धाकर बल्लेबाजी के आंगे गुदरात के गेंदवाजों की एक न चली मुहमद समीप 53 ररों से लुटाई हुई मोई सर्मा 43 रन दिये रासित खान 30 रन दिये नूर अहमद 38 और अलजारी जोसिप को भी बाउन रन पड़े सूर्य कुमार यादव ने क्रीज पर आते ही ऐसे ऐसे अतरंगी सोट्स लगाए जिसे देखकर क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुल कर भी सूरिया के सोट्स की सराहना करने लगे कुद बराट कोली ने भी सूर्य कुमार यादव को ट्वेटर पर ट्वेट करते हुए लिखा वाह क्या पारी थी सूर्य कुमार यादव की इस बेबाक पारी पर मुंबई ने 200 से ज़्यादा रनों का स्कोर बनाया और गुजरात को 27 रनों से पटकनी दी वहीं दोस्तों रासित खान ने भी एक सांदार पारी खेली और सांदार भिकिट भी लिए सूर्य कुमार यादव को उनकी इस सांदार शतके पारी पर पहले IPL सतक मैनब दमैच का किताब भी दिया गया दोस्तों सूरी कुमार यादों की शांदार पारी पर आपकी कहरा है कमेट करके चरूर बताएं